नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या। छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई में गुरुद्वारा श्री तेग बहादुर साहिब कैंप 1 में भी गुरु नानक जयंती पर गुरु पर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ सिख समाज के लोगों के बीच मनाया गया। इस दिन साधु संगत द्वारा गुरु की शान में शब्द कीर्तन का आयोजन भी किया गया। गुरु नानक जयंती के अवसर पर गुरुद्वारा कमेटी द्वारा सामाजिक उत्थान के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले सर्व समाज के लोगों को सिरोपा देकर सम्मानित किया गया। कोरोना काल के दौरान अपने स्वास्थ्य की परवाह न करते हुए कोरोना वॉरियर्स के तौर पर कार्य करने वाले कर्मचारियों का भी स्वागत सम्मान विधि अनुसार सिरोपा देकर किया गया। गुरु नानक जयंती के अवसर पर आयोजित इस कार्यक्रम को शासन प्रशासन के द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार आयोजित किया गया। वहीं गुरुद्वारा आए लोगों को मास्क का वितरण करने के साथ सैनिटाइज भी किया गया। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े व सुनील सोनी की रिपोर्ट।
591वें प्रकाश पर्व पर किस किस तरह की कार्यक्रम आयोजित किए गए?
जैसे कि आपको मालूम है कि गुरु नानक देव जी के प्रकाश पर्व जो कि कम से कम भी हम लोग 5 दिवसीय प्रोग्राम ये रहता है और नगर कीर्तन का भी प्रोग्राम रहता है। और नगर कीर्तन का प्रोग्राम जो हमने स्थगित कर दिया था कोरोना वायरस को देखते हुए, और जो हमारा 5 दिन का प्रोग्राम था वो 4 दिन में सिमट गया। ये 4 घंटे में हम लोग उसको क्लोज करके, यानी 5 दिन का प्रोग्राम 4 घंटे में हमने पूरा किया है। और आज यहाँ पर लंगर का प्रोग्राम था जो कि सोशल डिस्टेंस और सैनिटाइजर वगैरह लोगों को मास्क वगैरह लगा के यहाँ पर आयोजन किया गया है। कीर्तन का गायन किया गया है, गुरु के उपदेशों को बताया गया है। और जैसा कि आपको मालूम है कि गुरु नानक देव जी जो कि साक्षात अकाल पुरुष थे, उन्होंने जन्म लिया सिर्फ इस चीज़ का बताने के लिए कि परमात्मा एक है, और उन्होंने स्त्री पुरुष में समानता बताई और जो भी पखंडवाद इनको दूर करने की एक मानवता की जो शिक्षा देने के लिए इस दुनिया में आए, और यही बताने आए कि परमात्मा जो एक है और खुद परमात्मा को अकाल पुरुष को जन्म लेना पड़ा। सो आज 551वां जो जन्म दिवस था, ये प्रकाश पर्व आज मनाया गया है और काफ़ी हम लोग उत्साहित हैं और ये सभी भिलाई दुर्ग में मनाया गया है। और इस तरह ये आगे के जो प्रोग्राम हैं जो भी रहेंगे वो आपको बताएंगे। बाकी सब बहुत बढ़िया है और सोशल डिस्टेंस के साथ प्रोग्राम किए जा रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.